Hello friends, welcome to your smart news channel. Your smart news channel में आज आपका यहाँ पे स्वागत है। इसी के साथ हम देखने वाले हैं मुंबई महाराष्ट्र की सबसे बड़ी खबरों को लेके। हर एक दिन देखा जाए मुंबई महाराष्ट्र में कहीं ना कहीं एक घटना कहीं ना कहीं तोड़ फोड़ देखने को ही मिलता है और इस वजह से बीएमसी ने कुछ और भी नए नियम लागू कर दिए हैं और यहाँ पे केस देखा जाए तो एक हज़ार से ज़्यादा भी दर्ज हो चुके हैं। इसी के साथ में कुछ नए नियम को हम देखने वाले हैं, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे ज़्यादा देखा जाए तो परेशानियां यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशंस को लेके हो रहा है, क्योंकि जितने भी एक्टिवा बाइक चलाने वाले लोग हैं हेलमेट नहीं पहन रहे हैं, जिसकी वजह से एक्सीडेंट ज़्यादा होते नजर आ रहा है। तो अब जुर्माना बहुत ही सख्त हो चुका है, जिन लोगों ने हेलमेट नहीं पहना है लाइसेंस रद्द किया जाएगा। इस प्रकार के नए नियम अब बहुत ही सख्त होने वाले हैं इस महीने से। मुंबई में तीन साल में दंगों के एक हज़ार से ज़्यादा केस दर्ज किए गए हैं। साथ में देखने को मिल रहा है कि मजबूत प्रशासनिक सूचना तंत्र अब यहाँ पे किए जा रहे हैं। सूत्रों के हिसाब से बताया जा रहा है कि डिटेक्शन रेट औसतन अस्सी फीसदी होने के कारण मुंबई की सड़कों पर दूसरे राज्यों की तरह गाड़ियों में तोड़-फोड़ और टायर चलान जलाने की घटनाएं जल्दी नहीं होती थी, क्योंकि यहाँ पुलिस का सूचना तंत्र बेहद मजबूत है। घटना के महज कुछ ही समय के में पुलिस मौके पर पहुंचकर उसे नियंत्रित करने का प्रयास में जुट जाती है। सूत्रों से पता चला है कि रामनवमी की रात मानखुर्द और शिवाजी नगर में हिंसक झड़प एवं दंगा होने की घटना घटी थी, जिसकी वजह से स्थानीय प्रशासन के अनुसार स्थिति नियंत्रण में है, मगर ये दंगा और भी आगे ना बढ़े इसलिए बीएमसी अलर्ट हो चुकी है।